शुरुआत एक छोटे से शहर Jammu से हुई थी। आज दुनिया के हर कोने में नाम है।
फिल्मों का दौर शुरू हुआ, जट एंड जूलियट, फिर प्रोडक्शन करनी शुरू की, तीन चार साल प्रोडक्शन की। फिर मेरी पहली फिल्म थी Jatt James Bond as an
Mahinder पाजी आ रहे हैं Jammu फिर?
होप आए खींच के लाएंगे। <laughs>
कभी सोचा था कि कुछ करूंगा, पर इतना बड़ा शायद यकीन नहीं था। पर सच हुआ वो सपना जो खुली आंखों से देख रहा था।
अपनी आप खिल के आती है।
जी। जब पहली मूवी को इतनी बड़ी अचीवमेंट मिली तो आपने सोचा कि अब दूसरी या मतलब तीसरा पार्ट भी अपने Jammu में भी आप प्रीमियर किया है, दुनिया भर में मैं देख रहा था, यूके में भी इसने एक रिकॉर्ड सेट किया है कि सबसे ज़्यादा शायद पंजाबी मूवी जो है वहाँ पर चली है। सेकंड
the news now के इस खास कार्यक्रम में आज हम आपकी मुलाकात ऐसे शख्स से करवाने जा रहे हैं जिसने दुनिया भर में अपनी कला से अपना लोहा मनवाया है।
ओके, Nasir Chinyoti जी जो Tabrez नहीं, Tabrez
हाँ, Nasir Chinyoti साहब का जो Tabrez का कैरेक्टर, हाँ उनका ऑलरेडी हिट था ये चल मेरा पुत।
जी।
फिल्म के टाइटल के साथ जाता था कि चल मेरा पुत हिम्मत, हाँ उठ चल मेरा पुत, चल हुण चलिए शिफ्ट लाउण नूं।
जी, हिम्मत रख। जी। बिल्कुल, और गाना भी इतना खूबसूरत।
ये मतलब आज भी कई फ्रेंड्स हैं मेरे, वो कई बार फ़ोन करते हैं कि यार ते, जब जब भी थके हुए होते हैं तेरा गाना सुनते हैं और हम काम पे मोटिवेट मोटिवेट करते हैं।
वाह! मोटिवेट करता है हमें।
और बहुत अच्छा लिखा सत्ता वैरो वालिया, न्यूजीलैंड हमारे ब्रदर हैं, सत्ता वैरो
जी।
Chal Mera Putt जैसी एक ऐसी फिल्म सीरीज पंजाबी इंडस्ट्री को दी जिसने देश और विदेश में कमाई के मामले में इतिहास रच दिया। आज पर्दे के पीछे छुपे इसी शख्स की कहानी आपको उन्हीं की ज़बानी सुनाएंगे।
कंटिन्यू थी। फिर हमने स्टोरी वाइज भी हमने थोड़ा डिफरेंट किया, कॉमेडी वाइज।
तो आइए मिलाते हैं आपको निर्देशक Janjot Singh से।
ये मूवी बनानी है और इतना बड़ा पंगा लेना है कि इंडिया पाकिस्तान के बेस्ट से बेस्ट कैरेक्टर्स को अपनी इस फिल्म में लाना है और देश भर में जो है, दुनिया भर में वो आज जाने जा रहे हैं उस Chal Mera Putt की वजह से।
एक ना मैंने फिल्म की थी सबसे पहले, मेरी बेसिकली डेब्यू फिल्म थी आलना।
जी।
वो किसी कारण रुक गई थी, किसी कारण वो प्रोड्यूसर्स का इशू था थोड़ा। तो एक साल मैं स्टोरीज़ पे ही वर्क कर रहा था।
जी।
तो <clears throat> वहाँ एक स्टोरी मेरे पास एक जिसका तब नाम था सांझा पंजाब, तो वो स्टोरी I, उसमें ऐसा ही था, बट उसमें आर्टिस्ट नॉर्मल एक स्टोरी थी कि एक कमरे में आ, इंडिया और पाकिस्तान के जो इलीगल्स हैं जो यहाँ से जाते हैं वो रहते हैं और उन उनके बीच में कुछ झगड़ा होता है और बीच में लाइन आई थी।
जी। जी।
उस स्टोरी को हमने डेवलप किया। फिर हम फिर हमने सोचा कि क्यों ना जो पाकिस्तान वाले आर्टिस्ट हैं वो उन्हीं को लिया जाए जो लहंदे पंजाब से हैं, जिनको हम फ़ोन पे रोज़ देखते हैं, जिनके ड्रामाज हम, हाँ।
जी। जी। जी, ताकि वो ओरिजिनलिटी उसकी रहे।
तो हाँ, फिल्म की रियल एक लगे, क्योंकि जो रिदम बॉयज़ है अमरिंदर पाजी, कारज पाजी, उस उनकी आप जितनी फिल्म्स देखोगे, चाहे लाहौरिया है, अंग्रेज़ है, लव पंजाब है, बहुत सारी फिल्में रियलिटी के बहुत करीब हैं।
जी। जी जी। करीब है बिल्कुल।
तो एक सब्जेक्ट बहुत अच्छा था कि इलीगल्स पे, क्योंकि इलीगल्स पे किसी ने भी काम नहीं किया था।
नहीं किया था।
यहाँ से हम बहुत आसानी से अपने ब्रदर को या सिस्टर को बोल देते हैं यार आईफोन भेज दो, बट वो आईफोन आता कहाँ से है, कितनी मेहनत करके आता है, कितनी शिफ्टें लगा के आता है, वो किसी को नहीं पता होता।
<laughs> आईफोन भेज दो। बिल्कुल। नहीं पता होता।
तो एक फिल्म अच्छी मिल गई, सब्जेक्ट अच्छा मिल गया, मुद्दा मिल गया, और ऊपर ये बात आ गई कि यार इंडिया पाकिस्तान अगर हम चढ़ते पंजाब और, क्योंकि जो कलाकार है ना उसकी कोई सीमा नहीं होती और होनी भी नहीं चाहिए।
और लैंदे पंजाब। बिल्कुल। जी।
तो वो हमने एक उठाया और कारज पाजी को मैंने सुनाया। मैं अपनी शादी का कार्ड देने गया था कारज पाजी, अमरिंदर पाजी को, और तो मैं काफ़ी देर से उनके टच में था।
जी <laughs> ओके।
मैं उनकी हर फिल्म में मैंने किसी न किसी डिपार्टमेंट में काम किया है, चाहे वो कास्टिंग डायरेक्टर हो या चाहे असिस्टेंट डायरेक्टर हो, मैंने हर फिल्म में कहीं ना कहीं उनके साथ काम किया है, एसोसिएट रहा हूँ मैं उनके साथ।
जी। जी।
तो मेरा प्यार उनके साथ ऑलरेडी था। तो ही सेज कि यार कोई फिल्म कर लेते हैं हम, तो कोई सब्जेक्ट हो तो बताना। देन मैंने कहा यार पाजी एक फिल्म है पर आ, शायद आपको ठीक ना लगे, बिकॉज ऑलरेडी लाहौरिये लाहौरिया की हुई थी इंडिया पाकिस्तान पे, बट उसमें है कि इंडिया पाकिस्तान वाले कैरेक्टर्स, जो पाकिस्तान वाले कैरेक्टर हैं, जो लहंदे पंजाब वाले कैरेक्टर हैं, उनसे मेरी बात हुई है।
जी। जी, आपने कर ली हुई है, जी। जी।
तो ही सेज कि हाँ ये ठीक है, एक न्यू आइडिया है, हम शुरू करते हैं।
जी।
ही सेज कि शादी कब है तेरी? मैं तीन तारीख को, चल ठीक है पाँच को आ जा, शुरू करते हैं।
जी। ओके।
तो सफ़र शुरू हुआ जी चल मेरा पुत का, ऐसे सफ़र शुरू हुआ।
जी।
आ, पर एक बात उन्होंने कही थी कि हो सकता है कि ये फिल्म इंडिया रिलीज़ ना हो, सेंसर बोर्ड पास ना करें।
जी जी।
और लिटरली जब तक हम सेंसर बोर्ड गए, हमने यही सोचा हुआ था कि हो सकता है सेंसर ना मिले, इंडिया रिलीज़ ना हो।
वहाँ रिलीज़ ना हो, जी।
बाय गॉड ग्रेस, बात मतलब भगवान ने अच्छा चाहा, बहुत सारा प्यार मिला। uh, और सेंसर बोर्ड बोर्ड ने, हम थैंक्स करते हैं इंडियन सेंसर बोर्ड को, उन्होंने फिल्म को सेंसर दिया और फिल्म रिलीज़ हुई चल मेरा पुत। वो मेरी एज अब पहली फिल्म एज ए डेब्यू चल मेरा पुत बन गई।
जी।
सो कहीं ना कहीं लिखा हुआ था कि मेरी पहली film as an assistant director Chal Mera Putt होनी है, तो चल मेरा पुत से मेरी शुरुआत हुई।
चल मेरा जी।
चल मेरा पुत ने बहुत बहुत प्यार मिला, बहुत प्यार मिला, मतलब जितना हमने सोचा था उससे बहुत, मतलब बहुत ज़्यादा प्यार मिला।
जी।
मतलब एक थिएटर में जितने पंजाबी हैं, जो बोल सकता है पंजाबी, या समझ सकता है पंजाबी, हर बंदे ने वो फिल्म देखी।
जी, समझ सकता है बिल्कुल, वो देखी है बिल्कुल।
चाहे मतलब हर कंट्री में, हर कंट्री में प्यार मिला। देन हमने डिसाइड किया, हाँ जी,
बट मैं आपको माफ़ कीजिए रोक रहा हूँ, ये चल मेरा पुत टाइटल कहाँ से आया? मतलब किस तरह से चल चली जा रहा है, जैसे आपने कहा इलीगल माइग्रेंट हैं, कई सारी परेशानियां वहाँ पर उस व्यक्ति को आती है, चल मेरा पुत किस तरह से, मतलब नाम कैसे ये आया?
ये टाइटल बेसिकली ये टाइटल था नासिर पाजी का एक डायलॉग हिट था ऑलरेडी कि चल मेरा पुत।
जी ओके, Nasir Chinyoti जी जो Tabrez नहीं, Tabrez है जी।
हाँ, Nasir Chinyoti साहब का जो Tabrez का कैरेक्टर, हाँ उनका ऑलरेडी हिट था ये चल मेरा पुत।
जी।
फिल्म के टाइटल के साथ जाता था कि चल मेरा पुत हिम्मत, हाँ उठ चल मेरा पुत, चल हुण चलिए शिफ्ट लाउण नूं।
जी, हिम्मत रख। जी। बिल्कुल, और गाना भी इतना खूबसूरत।
ये मतलब आज भी कई फ्रेंड्स हैं मेरे, वो कई बार फ़ोन करते हैं कि यार ते, जब जब भी थके हुए होते हैं तेरा गाना सुनते हैं और हम काम पे मोटिवेट मोटिवेट करते हैं।
वाह! मोटिवेट करता है हमें हमेशा।
और बहुत अच्छा लिखा सत्ता वैरोवालिया, न्यूजीलैंड हमारे ब्रदर हैं सत्ता वैरोवाल, उन्होंने लिखा, गाया गुरशब्द पाजी, अमरिंदर पाजी ने बहुत अच्छा गाया, म्यूज़िक डॉक्टर ज्यूस पाजी का।
जी। जी, बिल्कुल।
सो जब ऐसी टीम होती है जिनकी वाइब्स ही बहुत अच्छी हैं तो चीज़ें अपनी आप खिल के आती हैं।
जी। जब पहली मूवी को इतनी बड़ी अचीवमेंट मिली तो आपने सोचा कि अब दूसरी या मतलब तीसरा पार्ट भी अपने जम्मू में भी आप प्रीमियर किया है, दुनिया भर में मैं देख रहा था यूके में भी इसने एक रिकॉर्ड सेट किया है कि सबसे ज़्यादा शायद पंजाबी मूवी जो है वहाँ पर चली है। सेकंड, थर्ड, फिर किस तरह से ये प्रोसेस चला कि आपको मोटिवेट किया कि नहीं और इसमें बनने चाहिए पार्ट और इसको आगे बढ़ाना चाहिए सिलसिले को?
जो एच ओ डीज़ होते हैं या कोई भी टीम, मतलब टीम में कितने, जब किसी भी फिल्म किसी भी फिल्म का जब सेकंड पार्ट या सीक्वल या कुछ भी आगे हम बना रहे होते हैं तो जिम्मेदारियां ज़्यादा हो जाती हैं।
जी।
अब एक जिम्मेदारी चल मेरे पुट टू में बहुत बड़ी थी कि यार अब लोगों ने ये देख लिया है, अब इससे नेक्स्ट क्या, मतलब क्या कुछ ऐसा करें जो लोग सेकंड पार्ट में उनको न्यू लगे।
नेक्स्ट क्या आगे क्या स्टोरी होगी? जी। जी।
स्टोरी वही कंटिन्यू थी, फिर हमने स्टोरी वाइज भी हमने थोड़ा डिफरेंट किया, कॉमेडी वाइज भी नेक्स्ट लेवल पे लेके गए।
जी।
Zakir khan साहब ऐड हुए टू में, रूबी अनम्स मैडम वो उनको ऐड किया टू में।
जी। जी।
Then two till date two सबसे हाईएस्ट ओपनिंग है और टिल ग्रॉसिंग टू सबसे अच्छी। अभी थ्री रनिंग में है, देखो थ्री कहाँ तक जाती है।
जी।
<laughs>
बेस्ट विशेज़ है हमारी और उम्मीद है कि इससे ज़्यादा ही जाएगी। अब पहले यही कंप्लीट कर लेते हैं प्रोसेस कि अब आगे भी कुछ आ रहा है, क्योंकि थर्ड देखने के बाद जितने भी हमने रिव्यूज़ देखे सब लोगों ने यही पूछा कि अब फोर्थ कब आ रही है या इसके बाद कितने आप प्रोसेस ला रहे हैं।
हाँ, फोर्थ हमने थ्री में ही लिख दिया था कि टू बी कंटिन्यू, फोर करेंगे बट थोड़ा सा गैप डाल के उसमें। उससे पहले एक दो फिल्म्स हैं जो ऑलरेडी, एक फिल्म ऑलरेडी शूट हो चुकी है, गोलक बुगनी बैंक बटुआ पार्ट सेकंड, तो वो ऑलरेडी शूट हो चुकी है, उसका अब रिलीज़ प्रोसेस शुरू होगा, पोस्ट प्रोडक्शन शुरू करूँगा।
जी, बिल्कुल।
अभी मैं अभी छुट्टियों पे हूँ <laughs> तो कल परसों छुट्टियाँ, फौजी छुट्टियों पे आया है <laughs> तो कल परसों छुट्टियाँ ख़त्म हो जाएंगी, फिर जाके हम काम शुरू करेंगे पोस्ट प्रोडक्शन का।
जी। अभी आप घर आए हुए हैं। जी। जंजोत जी, मैं जानना चाहूँगा कि इंडिया पाकिस्तान, जब हम बचपन में भी थे तो हम यही सोचते थे कि कभी लाहौर जाएंगे, इतना खूबसूरत अपना इलाका वहाँ देखेंगे। जब आप ये कैरेक्टर्स सारे चुन रहे थे और जब आपको लगा वहाँ पर लंदन में जब आप शूटिंग कर रहे थे, किस तरह का माहौल रहता था, किस तरह से मतलब आपस में बातचीत होती थी या क्या इस तरह की एनर्जी बनी रहती थी, कॉमन कुछ बातें होती थी या ऐसा लगता था कि अलग-अलग है कुछ?
भाई हर चीज़ कॉमन, हर चीज़। हमें पहली मीटिंग के बाद कभी लगा ही नहीं कि हम फर्स्ट टाइम या सेकंड टाइम मिल रहे हैं। मतलब सेट पे माहौल ऐसा होता था कि सुबह आके जिस पे पंच लग गया ना तो फिर सारा दिन उसी पे लगना है।
अच्छा।
मतलब Iftikhar Thakur साहब ने आके जो फर्स्ट टाइम किसको अगर मतलब पंच मार दिया ना, मजाक कर लिया या है ना, तो सारे बंदे फिर उस दिन उसी की बारी है।
समा बांध देना। <laughs> अच्छा।
तो मतलब बहुत अच्छा माहौल होता है सेट पे। जो आपने Chal Mera Putt में घर देखा होगा, जो जिस घर पे ये रहते हैं, वो घर हमने पूरा शूटिंग के लिए मतलब पूरा लिया था।
जी बिल्कुल।
हम ऊपर रहते थे, नीचे शूटिंग होती थी, बहुत अच्छा माहौल था।
ओके।
और किचन हमने किचन मतलब मॉर्निंग आना, जिसने जो खाना है, मतलब अगर मेरे को आ, कुछ भी खाना है मैं ठाकुर साहब को बोल दूँ पाजी बना देना, मैं शॉट लगा लूँ।
जी। अच्छा।
अच्छा आपका शॉट नहीं है, आप बना दो पाजी, इतनी देर में इनका शॉट ले लो, है ना।
ओके। और जिस घर में वो कह रहे थे कि नीचे से भी चले जाएंगे।
हाँ मतलब वो जो घर है मेन, तो मतलब वो ऐसा घर था, वो ऐसे लगता है वो अपना घर है।
जी जी जी।
मतलब अभी आ, मैं लंदन वैसे ही दस दिन के लिए गया था, कोई शूटिंग के लिए नहीं, तो मैं स्पेशल उस घर पे जाके आया यार, वो लगता है कि अपना घर है।
जी। अपने घर है।
तो वो मतलब इतनी पॉजिटिव वाइब्स, जब आपके साथ टीम ऐसी होती है ना जिनकी पॉजिटिव वाइब्स होती हैं, तो आपको कहीं लगता ही नहीं हम काम पे हैं, मतलब हम फुल एंजॉय करते हैं सुबह, फिर जब दिल किया पैकअप कर लिया, मतलब पूरा घर जैसा माहौल होता है।
जी। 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 और कोई ऐसा नहीं लगा कि इंडिया पाकिस्तान अलग अलग कुछ ऐसा है, किसी करेक्टर ने नहीं बोला कभी कुछ,
है ही नहीं भाजी। हाँ मतलब वही मैं बोल रहा हूँ, पहले मैंने आपको बात की, कलाकार के लिए तो है ही नहीं ना।
बैरियर कोई नहीं।
हाँ कलाकार के लिए नहीं है बैरियर, होना भी नहीं चाहिए ये। आ, मतलब सरकार को ये देखना चाहिए कि मतलब ये इस बात पे गौर करना चाहिए कि कलाकार के लिए सीमा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कलाकार ने अगर कॉमेडी भी करनी है तो वो मैसेज देना है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आप हमारी तीनों फिल्म्स देखोगे, तीनों में कोई ना कोई मैसेज है, तो कलाकारों के लिए सीमा नहीं होनी चाहिए।
कोई ना कोई मैसेज है, बिल्कुल। जी। Janjot जी, Chal Mera Putt की तो एक कहानी थी, आप अपने बारे में थोड़ा बताइए कि किस तरह से मतलब आप jammu से निकले और Chal Mera Putt थर्ड पार्ट तक का जो सफ़र है वो थोड़ा हमारे दर्शकों को बताएं, क्योंकि बिहाइंड द सीन या बिहाइंड द स्टोरी जो है वो लोगों को ज़्यादा समझनी चाहिए कि उसका प्रोसेस क्या है, उसकी स्ट्रगल क्या है, उसकी मेहनत क्या है और इतनी जो चीज़ बनी है उसके पीछे का पूरा काम क्या है।
हाँ देखो, प्रोसेस जो है, प्रोसेस हर चीज़ का लंबा होता है। मतलब ये नहीं कि सिर्फ मेरा, हर बंदा जो किसी भी फील्ड में है और किसी भी आ, मैं एक छोटा सा आपको एक बताता हूँ कि आ, मेरे मैं रोहित जुगराज जी हैं जिनसे मैं डायरेक्शन मैंने सीखी है।
जी।
रोहित जुगराज जी बहुत बड़ा नाम है, उन्होंने सुपरस्टार जेम्स वर्गी फिल्म लिखी है,
ओके।
जट जेम्स बॉन्ड डायरेक्ट की है, सरदार जी डायरेक्ट की है।
जी।
वो एक आ, बोल रहे थे जब स्ट्रगल पीरियड था उनका, तो ही सेज़ कि मैं और मेरा फ्रेंड वहाँ खाने के लिए गए, कहीं डिनर करने के लिए गए, डिनर करने के लिए गए और बहुत सेज कि यार आज वहाँ पे चलते हैं जहाँ पे हमने स्ट्रगल शुरू की थी।
जी।
तो बॉम्बे में क्या होता है, एक ना डोरमेट्री टाइप होता है कि गद्दे लगे हुए हैं, तो सारे स्ट्रगलर्स वहाँ पे, चाहे एक्टर है चाहे राइटर है डायरेक्टर है, वो सारे वहाँ पे होते हैं जो स्ट्रगलर्स होते हैं।
जी। वहाँ रह रहे। जी, जी।
तो वहाँ पे गए तो नॉक किया और कोई न्यू फेस दिखा उनको, तो न्यू फेस दिखा और सारे न्यू फेसेस थे जो उनके टाइम के थे वो चले गए थे, अभी न्यू आ गए।
आगे चले गए, बढ़ गए थे। जी।
लास्ट में एक बुजुर्ग अंकल थे जो आज भी वहीं थे।
जी।
तो रोहित पाजी को मन में कहते बहुत हुआ यार कि ये आज भी यहाँ है कि मैं मतलब उनके साथ जाके बात करूँ कि यार अब अब घर वालों के साथ आपको टाइम स्पेंड करना चाहिए क्योंकि बहुत टाइम हो गया आपको स्ट्रगल करते हुए।
यहीं पर। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उन्होंने जाके पूछ लिया कि मतलब आ, मतलब आप क्यों हो यहाँ, कि मतलब जब आप आए थे आपने ये सोचा होगा कि मैं आ, हीरो बनूंगा, वो टाइम निकल गया।
क्यों हो यहाँ पर, क्या हो? काम करूँगा, अच्छा वो करूँ। जी।
फिर आपने सोचा होगा कि एक मैं अच्छा कैरेक्टर करूंगा, वो टाइम निकल गया। फिर आ, सोचा होगा कि एक एक रोल अच्छा मिल जाए, वो टाइम निकल रहा है।
जी।
तो अभी मतलब किसी दूसरी स्टेट को दे दिया।
जी।
ही सेज, हंसने लगे।
जी।
ही सेज कि रोहित ये मैं ऑडिशन की तैयारी कर रहा हूँ कल की,
जी। ओके।
तो तुझे क्या लगता है मैं कल की तैयारी कर रहा हूँ? रोहित भाई बोले कि यार मैं समझा नहीं। कहते तुम्हें क्या लगता है कि ये शाहरुख, सलमान या कोई भी किसी भी आ, किसी भी पोजीशन पे बैठा, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर है या कोई भी बंदा किसी भी पोजीशन पे बैठा है, उनकी एक जन्म की तैयारी नहीं है, एक जन्म की मेहनत नहीं है।
जी।
ये डिज़ायर है जो आपने एक, मतलब आज अगर मेरी डिज़ायर है कि मुझे एक्स वाई जेड कार लेनी है, अगर मुझे इस जन्म में नहीं मिली ना तो मुझे नेक्स्ट जन्म में पक्का मिलेगी।
जी।
He says कि मैं नेक्स्ट जन्म की तैयारी कर रहा हूँ।
प्रोसेस चलता रहेगा। तैयारी कर रहा है।
ये शाहरुख, सलमान जो भी बिग स्टार्स हैं, इनकी एक जन्म की मेहनत नहीं है।
जी।
फिर प्रोसेस बहुत, प्रोसेस से बात शुरू हुई, ये प्रोसेस बहुत लंबा है, तो हो सकता है मेरी किसी किसी जन्म की डिज़ायर हो, तो उसके लिए स्ट्रगल करना पड़ा।
जी, जी, बिल्कुल। जी। जी।
uh, मेरी शुरुआत हुई थी एनिमेशन, मैंने कोर्स ज्वाइन किया था यहाँ पे। मेरे फादर साहब तब कहते थे कि जब तक तेरी शादी नहीं होती मैं तेरे को लखनपुर क्रॉस नहीं करने दूंगा।
अच्छा।
तो मैंने कहा ठीक है जी। तो एनिमेशन स्टार्ट की। एनिमेशन जब आ, मैंने किया तो जो मैक्स सेंटर था जम्मू वाला वो बंद हो गया किसी कारण।
जी।
जो मेन ब्रांच थी बॉम्बे, उन्होंने स्टूडेंट्स को ईमेल कर दिया कि आप इंडिया में जहाँ भी सेंटर्स हैं, हाँ नियर बाय जो आप जाना चाहो आप ज्वाइन कर सकते हो।
जहाँ नियर बाय जो भी लगे आपको। जी। जा सकते।
मैं बड़ा खुश खुश घर आया कि मैं चंडीगढ़ जा रहा हूँ।
इसी बहाने बाहर निकले। <laughs> ओके।
चंडीगढ़ में इसलिए जाना चाहता था कि मेरे को पंजाबी गाने का, पंजाबी लिखने का बहुत शौक़ था।
जी।
मैं स्कूल में पीछे बैठा लिखता रहता था, कुछ ना कुछ शौक़ एक था, बट पता नहीं था ये शौक़ प्रोफेशन बनेगा।
जी। बनेगा।
तो मैंने चंडीगढ़ सेंटर ज्वाइन कर लिया, दो साल का कोर्स किया। देन उसके बाद मैं फिल्म इंडस्ट्री में जरनैल भाजी हैं उनसे मिला, तो ही सेज़ कि मैं किसी के घर एनिमेशन उनको सिखाता था, मतलब सुबह खुद सीखता था, शाम को सिखाता, तो वहाँ आते थे वो, और ही सेज़ कि कल शूटिंग ते जाना, मैं कहा, हाँ और क्या चाहिए।
जी। जी।
तो प्रोसेस शुरू हुआ। पहला दिन दो साल मैंने एक्टिंग की।
जी।
फिर अ, हिंदी फिल्म्स तब अ, पंजाब में शूटिंग होने आती, लाइक सन ऑफ सरदार, यमला पगला दीवाना, उनमें मैं as an production assistant, eighth ninth assistant था तब।
जी। जी, जी। जी।
वो फिर पंजाबी फिल्मों का दौर शुरू हुआ, जट एंड जूलियट, फिर प्रोडक्शन करनी शुरू की, तीन चार साल प्रोडक्शन की। फिर मेरी पहली फिल्म थी Jatt James Bond as an assistant director, Rohit Jugraj भाजी के साथ, गिप्पी भाजी के साथ।
okay. जी। गिप्पी गरेवाल।
तो वो शुरू हुई, वो ख़त्म हुई, तो अच्छा एक्सपीरियंस रहा डायरेक्शन का। देन फिर शुरू हो गया, फिर देन एसो फिर फर्स्ट असिस्टेंट, सेकंड असिस्टेंट, फिर एसोसिएट डायरेक्टर, काफ़ी फिल्म्स की, बहुत बड़ी आ, मतलब मैं ब्लेस्ड हूँ कि जितनी पंजाब की टॉप टेन फिल्म्स हैं सब में मैं एसोसिएट हूँ।
जी।
लाइक सरदार जी, पंजाब 1984, सरदार जी टू, जट जेम्स बॉन्ड, जितनी भी आ, बड़ी फिल्म्स हैं मैं किसी न किसी के साथ एसोसिएट, अंग्रेज़, लव पंजाब, किसी न किसी के साथ एसोसिएट रहा हूँ।
जी।
देन 2018 में जो मैं अपनी फिल्म बता रहा हूँ Chal Mera Putt, मुझे uh, मौका दिया रिदम बॉयज़ ने एज अ डायरेक्शन का, तो बस अभी Chal Mera Putt <laughs> चल रहा है।
चल मेरा जी। जी। पर लग, लगा कभी कि जब ये पूरा प्रोसेस चल रहा था कि मतलब ऐसी फिल्म बन जाएगी जो कि पंजाब इंडस्ट्री में नहीं बल्कि पूरे दुनिया भर में नाम कर देगी और पंजाबी का नाम जो है सबसे ऊपर हो जाएगा?
नहीं, मैं पहले भी बता रहा हूँ कि आ, पहले तो जब आप स्ट्रगल कर रहे होते हो आपको नहीं अंदाज़ा होता कि मेरी पहली फिल्म कौन सी होगी।
जी। जी।
मैं ब्लेस्ड हूँ कि मेरी पहली फिल्म अमरिंदर पाजी के साथ है। वो सबसे बड़ी बात है मेरे लिए कि मेरी पहली फिल्म, पहली तीन फिल्में अमरिंदर पाजी के साथ हैं, जो बहुत बड़े सुपरस्टार हैं, है ना, जिनको हर फैमिली, हर बच्चा, हर बुजुर्ग प्यार करता है।
जी। जी। बिल्कुल है। बिल्कुल।
मतलब मैंने अपनी आंखों के साथ देखा है कि ब्लेसिंग्स लेते हुए, ब्लेसिंग्स लोगों को उनको ब्लेसिंग्स देते हुए, सो बहुत बड़ी बात होती है।
जी।
वो बहुत टाइम लगता है उन वो ब्लेसिंग्स लेने, ऐसे ब्लेसिंग्स नहीं मिलती।
नहीं मिलती, बिल्कुल।
तो मैं ब्लेस्ड हूँ कि अमरिंदर पाजी के साथ, रिदम बॉयज़ के साथ मैं काम कर रहा हूँ, मतलब मुझे उन्होंने मौका दिया। सो बहुत बड़ी बात होती है जब एक घर से आप दूसरे शहर पे जाते हो और आगे टीम जब आपको अच्छी मिल जाती है ना, तो आपके रास्ते क्लियर हो जाते हैं।
जी। जी।
सो और जो क्रिएटिव डायरेक्ट प्रोड्यूसर हैं, सो बड़ी बात होती है जो अगर प्रोड्यूसर आपका बहुत क्रिएटिव है, सो डायरेक्टर के लिए बहुत आसानी हो जाती है।
जी।
<laughs>
Janjot जी, इस पूरे प्रोसेस में फैमिली का रोल कितना इम्पोर्टेंट रहा, कितनी सपोर्ट उनकी रही कि आपको जहाँ भी जाना है, जितनी भी अ, मतलब सपोर्ट चाहिए वो हर हर समय जो है आपके साथ खड़े रहे?
हर तरह की सपोर्ट रही है। मतलब कभी आज तक पेरेंट्स ने क्वेश्चन नहीं किया कि कितने बज चुके हैं और कहाँ हो और कितने, मतलब कुछ भी, नेवर। मुझे आज तक कोई भी ऐसा मोमेंट नहीं याद कि अगर उन्होंने कोई क्वेश्चन किया हो।
जी।
वही होता है कि आपको ट्रस्ट एक आसानी से नहीं बनता, बनाना पड़ता है।
जी, बनाना पड़ता है।
हाँ, बस वही
पर जब Chal Mera Putt रिलीज हुई तो घर वालों का क्या रिएक्शन था? क्या फोन पर बात हुई या किस तरह से आप मिले उनसे, क्या रिएक्शन रहा आपका?
रिएक्शन। मतलब मैं जम्मू में नहीं था जब प्रीमियर हुआ, मैंने जम्मू में फर्स्ट टाइम प्रीमियर किया था, मैं बॉम्बे में ही था तब।
जी। ओके।
तो बहुत मतलब उनके लिए भी फर्स्ट रिएक्शन ही था कि यार अच्छा ऐसा भी होता है, मतलब प्रीमियर होता है, मीडिया आती है ये वो।
जी जी जी।
ऑफ कोर्स मैं डैड को मिस करता हूँ क्योंकि वो बहुत ज़्यादा टू थाउजेंड सेवनटीन में ही he was passed away and वो बहुत फ़ैन थे राजेश खन्ना साहब के, मतलब हाँ, मतलब उनके फ्रेंड अभी मुझे बताते हैं कि ये बातें मुझे पहले नहीं पता थी।
okay. अच्छा, मूवीज पसंद भी का।
वो फ्रेंड उनके मुझे बताते हैं कि वो एक एक रुपये इकट्ठे कर करके मायापुरी लेके आते थे और सारा सारा दिन पढ़ना।
ओके।
सो मतलब हो सकता है उनकी उनका जो शौक़ था वो पूरा करने के लिए मुझे भगवान ने भेजा।
जी।
सो कुछ नहीं पता होता कि हाँ जहाँ से भी, हाँ हाँ मुझे लगता है उनकी ब्लेसिंग्स ही हैं, मुझे लग रहा है उनकी ब्लेसिंग्स ही है, नहीं तो मैं, मेरे से बहुत ज़्यादा क्रिएटिव लोग पंजाब इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, मेरे से सीनियर कितने काम कर रहे हैं, बट आज अगर देखें तो फर्स्ट टॉप थ्री फिल्म्स ओवरसीज़ में Chal Mera Putt वन टू थ्री है।
आज जहाँ से भी देख रहे होंगे वो काफी खुश होंगे मुझे लगता है। पूरे यकीन है हमें। जी। जी। चल मेरा जी।
सो ये ब्लेसिंग्स के बिना नहीं हो सकता।
जी।
सो टीचर्स की ब्लेसिंग, पेरेंट की ब्लेसिंग, दादा दादी की ब्लेसिंग, उनके ब्लेसिंग्स के बिना नहीं है। हाँ, हार्डवर्क हर बंदा करता है, इस मुकाम पे पहुंचना बिना ब्लेसिंग्स के नहीं हो सकता।
जी। जी। जनजोत जी, हम बताएं, जम्मू के भी कई सारे अब धीरे धीरे हम देख रहे हैं आर्टिस्ट बढ़ रहे हैं। अब मैं जम्मू में हैं, आप जम्मू के हैं, तो अगर इनकी बात ना करें तो मुझे लग रहा है गलत हो जाएगा। किस तरह का आपको लगता है कि यहाँ पर इंडस्ट्री बन सकती है या क्या स्कोप है, यहाँ टैलेंट की कमी है या फिर अभी कुछ चीज़ें हैं जो हमें लानी पड़ेंगी जो आपने देश भर में, दुनिया भर में घूम के देखी है?
मुझे लगता है टैलेंट की कमी कहीं नहीं होती, टैलेंट हर घर पे है, हर घर पे टैलेंट है। अभी मैं देख ही रहा हूँ पिछले कुछ पाँच छः सालों से ना जम्मू में जो टैलेंट है जो बहुत उभर के आ रहा है, बहुत मतलब बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं, मुझे टैग करते रहते हैं, मैं देखता भी हूँ और बात भी करता हूँ।
जी।
अगर आप जम्मू के जो आर्टिस्ट हैं, मतलब मेरी बात उनसे होती रहती है।
जी। जी।
बात क्या है कि हमारे यहाँ पे या तो वो मूव नहीं कर रहे, एक बारी या मूव उनको होना पड़ेगा या इंडस्ट्री सॉरी इंडस्ट्री को कहीं ना कहीं आना पड़ेगा।
जी। जी। आना पड़ेगा,
अभी यहाँ पे स्कोप कम है, सरकार को चाहिए कुछ ना कुछ इन आर्टिस्ट के लिए किया जाए, क्योंकि आज उनके पास टाइम है, आज से दस साल बाद वो नहीं उतना वो कर पाएंगे जो आज कर सकते हैं।
नहीं रहेगा बिल्कुल। जी। तब प्रोसेस, फैमिली आ जाएगी, नौकरी है, ये सब।
हाँ, फैमिली आ जाएगी और बंदे की बहुत सारी, फिर बंदा एक वो लाइन चुन लेता है कि जिसको उसको लगता है कि हाँ मेरी फैमिली स्मूथ चले या कुछ भी, बट वो जो आज टाइम है, आज उनको डिसीजन लेना पड़ेगा कि मुझे कहाँ मूव होना है।
जी। बिल्कुल।
मैं ये नहीं कहता कि अभी घर, मतलब मैं गलत मैसेज नहीं दे रहा कि घर छोड़ दो, बट पेरेंट्स को एक दो साल उनको दे देने चाहिए कि कोई पता नहीं है कि किस आर्टिस्ट के अंदर क्या वो डिज़ायर वाली बात है कि हो सकता है कि उसने पिछले जन्म में यार कुछ मांगा हो भगवान से, तो उसको इस जन्म में मिलने वाला हो, बट किसी वजह से ना मिल पाए।
छोड़ दो, घर छोड़ दो, बिल्कुल। जी। नहीं मिल पाए।
तो मैं ब्लेस्ड हूँ कि मुझे चंडीगढ़ जम्मू मैक बंद हुआ और चंडीगढ़ जाने का मौका मिल गया।
जाने का मौका मिला जी।
नहीं बंद हुआ होता तो शायद मैं भी आज एनिमेशन में मतलब एक कमरे में स्टूडियो में बैठ के काम कर रहा होता।
जी, चल मेरा पुत की वो बनती ही नहीं है जी।
सो, हाँ नहीं बनती। हाँ होता तो बेसिकली पाजी दाने पानी की बात है।
जी।
वही मेरे डैड बोलते थे तेरे को शादी से पहले लखनपुर नहीं क्रॉस करने देना।
<laughs>
सो दाना पानी है कि मैं आज ऑलमोस्ट हर बड़ी कंट्री का खाना खा चुका हूँ।
जी।
सो बात तो दाने पानी की है, बस ये है कि टैलेंट की कमी नहीं है।
जी।
फर्स्ट बात, टैलेंट बहुत है जम्मू में, सिंगर बहुत अच्छे हैं, म्यूज़िक बहुत अच्छा बना रहे हैं लड़के, बहुत अच्छा म्यूज़िक बना रहे हैं, रैप बहुत अच्छा कर रहे हैं।
जी। जी।
बस वो है कि मौका मिलने की बात है। हाँ, अगर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि मैं उनके लिए क्या कर सकता हूँ फिल्म पर, हाँ डेफिनेट मेरा बहुत अच्छा प्लान है।
जी, जी, या जम्मू में कोई फिल्म तो नहीं बना रहे वाले आप?
मैं, मैं दो महीने पहले कश्मीर ऑडिशंस करके आया हूँ।
जी। ओके, ग्रेट।
हमारी एक फिल्म है, हिस्टोरिक बेस्ड फिल्म है, जो अभी आ, आएगी नेक्स्ट रिदम बॉयज़ के साथ।
ओके।
वो हिस्टोरिक बेस्ड फिल्म है जिसमें कुछ ऐसे जो जम्मू के फेसेस हैं ना, वो आपको पूरे इंडिया में कहीं नहीं मिलेंगे।
जी। ओके।
तो वो उन फेसेस का मैं ऑडिशन करके गया हूँ पूरे jammu kashmir में ऑडिशन लिया है।
जी।
बट अभी वो प्रोसेस में है, प्री प्रोडक्ट, क्योंकि हिस्टोरिक बेस्ड फिल्म है, उसकी प्री प्रोडक्शन ही एक साल की है।
जी। काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, बिल्कुल।
हाँ, क्योंकि उसका सेट लगना है, उसके कॉस्ट्यूम्स हैं, उसमें आठ तो कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर हैं।
जी। जी, ओके।
तो इस तरह की फिल्म है, थोड़ा टाइम लगेगा उसको। बट ये है कि हमें जम्मू को हमने एक लिस्ट में डाला हुआ है कि जम्मू भी शूटिंग हो सकती है।
जी।
वो अमरिंदर बाजी की फिल्म है, रिदम बॉयज़ की फिल्म है, सो बड़ी फिल्म है।
करेंगे हम। ओके।
सो मतलब पंजाब इंडस्ट्री में ऐसी फिल्म आज तक मतलब नहीं आई होगी।
ओके। नहीं बने। अमरिंदर पाजी आ रहे हैं जम्मू फिर?
होप आए, खींच के लाएंगे।
जी, पूरी उम्मीद है।
<laughs>
और जनजोत जी, एक दो चीज़ें आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगा। जब चल मेरा पुत बन रही थी, क्या ऐसी खास मोमेंट्स आपको कुछ याद है या हमारे दर्शकों के साथ साझा करना चाहें कि क्या-क्या मतलब वहाँ फन या क्या मस्ती रहती है, कुछ मोमेंट्स आप बताना चाहें?
आज मैं मस्ती पहले बता चुका हूँ कि सुबह आके जिसको पंच लग गया तो सारा दिन फिर वो उसकी बेइज्जती है, शाम को या तो पार्टी दे के छूटता था वो।
सारा लग गया।
<laughs> कुछ ऐसा था। बाकी माहौल बहुत अच्छा, बहुत पॉजिटिव, बहुत फैमिली वाला माहौल।
रहता था। एक पहली फिल्म थी, सबको ये था कि यार हमने हंड्रेड परसेंट देना है, मतलब चाहे वो एक्टर है, चाहे असिस्टेंट डायरेक्टर्स हैं, चाहे स्पॉट बॉय है, या कोई भी किसी भी डिपार्टमेंट का, इवन शूटिंग ख़त्म होने के बाद पोस्ट प्रोडक्शन में भी, चाहे बैकग्राउंड म्यूजिक डायरेक्टर है, चाहे कोई भी है, हर बंदे को यही था कि यार ये फिल्म कुछ करेगी, ये डिफरेंट है, हमने हंड्रेड परसेंट देना।
जी। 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 बिल्कुल।
सो जब ऐसी वाइब्स आपके साथ जुड़ जाती हैं तो फिल्म
गुरशब्द जी का एक बीच में Chal Mera Putt में पता नहीं आपने पहले भी इसमें कहीं जिक्र किया था इंटरव्यू में, गुरशब्दी जो वो बोल रहे थे अपने एक, जब वो पुलिस वाला पूछते कि वेयर आर यू फ्रॉम, तो पता नहीं क्या अपनी <laughs> भाषा वो कहाँ कहाँ वो कैसे आपने बताया था या राइटर ने लिखा था?
हाँ हाँ, वो कोई भी भाषा, वो वो कोई लैंग्वेज नहीं है। नहीं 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 नहीं, ये गुरशब्द का फ्रेंड था जिसने रियलिटी में ये किया था।
ओके।
मैं आपको बता रहा हूँ ना कि हर मोमेंट रियलिटी से जुड़ा हुआ है, हर मोमेंट।
जी।
गुरशब्द साइन करने जाता है ना तो वो रियलिटी है। हमारा प्रोडक्शन, हाँ प्रोडक्शन असिस्टेंट था यूके में, वो दो हफ्ते के बाद छुट्टी ले लेता, कहाँ जाना यार, साइन करने जाना है।
साइन पे जा रहे हैं जी आप। ओके।
सो मतलब ये प्रोसेस सब रियलिटी है।
तो सारी चीजें, और जब वो दिवाली मना रहे हैं तो वो घर वाले पूछ रहे हैं जी कहाँ हो
हाँ हाँ, घर वाले फ़ोन करते, हाँ मैंने कितनी बारी झूठ बोला है घर वालों से, जब मैं पढ़ता था, स्टूडेंट था, मैंने घर वालों से कितनी बारी झूठ बोला। तो मतलब ये रियलिटी है। और जो वो चा, चाचे की लड़की की शादी है, चाचा ढोल बजा रहा है, ये मैंने अपने फैमिली फ्रेंड्स की देखा जो अपने बेटियों की शादी में नहीं पहुंच सके।
जी, ढोल बजा रहा हो, घर बैठी है बेटी घर में जी,
सो ये ये रियलिटी है। वही Chal Mera Putt हिट होने का कारण, पहला कारण ये है कि बहुत रियलिटी करीब है, क्योंकि लोग अपने आप को कनेक्ट करते हैं।
के करीब है वो मूवी, बिल्कुल बिल्कुल।
हर बंदा किसी ना किसी कैरेक्टर के साथ कनेक्ट करता है, चाहे वो Savvy के साथ है, चाहे वो Jinder के साथ है, किसी भी कैरेक्टर के, चा, बिक्कर चाचे के साथ है, Tabrez के साथ है, हाँ उसके मतलब उसकी माँ उसका उसकी साइड देती है तो बाप उसका गालियाँ निकालता रहता है उसको।
जी। Tabrez के साथ है, उसकी माँ बीमार है वो जी।
तो हर बंदे के साथ कनेक्ट किसी न किसी तरह कनेक्ट करती है।
जी। Janjot जी, आखिरी आपसे, आपने कहा मैं लिखता भी था गाता भी था, कुछ अगर आप सुनाना चाहें हमारे दर्शकों को अपनी तरफ से, या कुछ बोलना चाहें ताकि वो भी, उनको भी लगे कि नहीं जो हमारा सपना है, जो हमने सोचा है, कहीं ना कहीं हम अचीव करेंगे, और ये एक शुरुआत जो है आपकी, आपकी तरफ से ही एक मोटिवेशन मिले उन्हें।
अ, गाना लिखना तो चलो अ, अभी मैं नहीं करता, वो एक शौक था जब स्टार्टिंग, जब चिंगारी लगती होती है तब था।
जी। जी।
बट मैसेज तो यही है कि मेरी रिक्वेस्ट आप कह लो कि अ, अच्छा म्यूज़िक सुनो, अच्छी फिल्म्स देखो,
जी।
जो गलत मैसेजेस हैं गानों में वो हम अवॉइड करें तो बेटर है, क्योंकि अच्छा म्यूज़िक और अच्छी फिल्म्स ही आपको एक अपना एक टारगेट रखना बहुत ज़रूरी है सबसे पहले तो।
जी। जी।
उस टारगेट पे आपको चलना बहुत ज़रूरी है। हाँ, थोड़ा टाइम लगता है, हर फील्ड में हर बंदे को टाइम लगता है, बस वही है, आप चलते रहो पॉजिटिव रह के।
जी। बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद Janjot जी आपके लिए टाइम के लिए और इतनी मेरे लिए भी ये एक फ़ैन मोमेंट है, क्योंकि Chal Mera Putt मुझे लगता है कि हफ्ते में हम एक बार तो ज़रूर देख लेते हैं टीवी पे कि नहीं जी अपने फैमिली मोमेंट पूरी हो जाती है उसमें।
Thank you ji, thank you जी। नहीं नहीं सर, thank you.
और Janjot जी की कहानी इस तरह से इंस्पायर करती है जिस तरह से स्वामी विवेकानंद जी ने भी कहा है कि आप दौड़ते रहिए या चलते रहिए या रेंगते रहिए, रुकिए मत। और इन्होंने वो जो है कहावत, वो जो पूरी कहानी है वो सच की है कि इन्होंने चलते चलते आज इतना बड़ा मुकाम हासिल किया और Chal Mera Putt जैसी इतनी नायाब मूवी जो है वो पंजाब इंडस्ट्री को, हमारे इंडियन इंडस्ट्री को दी है, जो कि सदियों तक याद रखी जाएगी। और इंडिया पाकिस्तान का खूबसूरत रिलेशन भी उसमें डेवलप करने की इन्होंने कोशिश की है। उम्मीद है कि इनकी कहानी भी आपको पसंद आई और अगर आई है तो अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। फिलहाल के लिए मुझे मेरे कैमरा पर्सन कमल सिंह को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।